Hello friends, welcome to my channel Shweta's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे pan cake, वो भी eggless और बिना सोडा के, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और उतना ही डिलीशियस। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना है ये। इसमें मैंने बिल्कुल भी एग नहीं डाला है। और ये पैनकेक जो होता है, इसे आप अगर वेट लॉस करना चाह रहे हैं तो उसमें भी अपने डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। बच्चों को लंच में दे सकते हैं या फिर ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। इसे खाने के बाद बहुत देर तक आपको भूख नहीं लगने वाली है। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप एक बार इस pan cake को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है, और पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने एक कप ये Oats ले लिया, ये नॉर्मल वाला है, और वन फोर्थ कप आटा, ये गेहूं का आटा है। मिल्क जितना बैटर में लगे उतना यूज करना है, और केला, ड्राई फ्रूट्स का पाउडर जो मैं बना कर रखती हूँ वो है। आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं ड्राई फ्रूट्स, या फिर स्किप कर सकते हैं। इलायची पाउडर, और अगर आपका बच्चा बहुत मीठा खाता है तो आप थोड़ा सा गुड़ ऐड कर सकते हैं, नहीं तो उसके बिना भी ये मीठा ही बनता है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। इस पैनकेक को आप बहुत ही कम सामान में बना सकते हैं, क्योंकि बनाना, मिल्क और Oats सबके घर में होता है। इस तरह से बैटर चाहिए हमें। अब इसको बहुत ही अच्छे से हमको फेंटना है, क्योंकि मैंने इसमें एग भी नहीं डाला है और कोई सोडा भी नहीं डाला है, बेकिंग सोडा। तो उसे क्योंकि डालते हैं तो वो फ्लफ़ी बनता है, तो इसको आप फेंटिएगा ना बहुत अच्छे से, तब भी ये फ्लफ़ी बनेगा, क्योंकि इसे हेल्दी बनाना है और ये वेजिटेरियन के लिए eggless है, तो इसको फेंटेंगे तभी ये फ्लफ़ी बनेगा। अब हम तवा को गर्म करेंगे और थोड़ा सा घी डालेंगे, उसको स्प्रेड कर देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद जो हमने बैटर बनाया है पैनकेक का, उसमें से छोटा-छोटा हमें पैनकेक बनाना है, बहुत बड़ा नहीं बनाना है और बहुत पतला भी नहीं बनाना है, बिल्कुल इस तरह से। इस टाइम पर आप फ्लेम को मीडियम टू लो रखें। स्टार्टिंग में आप तवा को बहुत अच्छी तरह से गर्म करें, उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर दें। और ये जितना हेल्दी होता है ना, इसमें घी है, ऑयल बहुत ज़्यादा डालने की भी ज़रूरत नहीं होती, ये ऐसे ही बन जाता है। तो ये बड़ों के लिए भी बहुत हेल्दी होता है। अब इसे हम पलट देते हैं। देखिए कितना प्यारा सा इसमें कलर आ गया है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
बच्चे हेल्दी खाना उतना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस तरह से बना कर दीजिए, वो ज़रूर खाएंगे। टेस्टी भी होता है ये, हेल्दी भी होता है। और इसमें बनाना आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं और मिल्क भी है, तो जो बच्चा अगर दूध पीना नहीं चाहता है तो आप ऐसे बना कर दीजिए। देखिए कितना ये फ्लफ़ी बना है, कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही। Oats है जो कि कितना हेल्दी होता है, सबको पता है, हम बच्चों को Oats देते हैं और सॉफ्ट उतना ही है। ये छोटे बच्चों को भी आप एक साल के बच्चे को भी ये खिला सकते हैं आप, और बड़ों को तो पसंद आएगा ही, ये तो गारंटी है। तो आप एक बार इस pan cake को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को आप अगर एक बार ट्राई कीजिएगा तो आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे। बच्चों को आप इसे ब्रेकफास्ट में या फिर बड़ों को भी लंच में या ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। इसके साथ आप हनी भी दे सकते हैं, फ्रूट्स दे सकते हैं। देखिए, देखने में ही लग रहा है ना कितना डिलीशियस बना है, सच में बहुत टेस्टी लगता है ये। और बनाना उतना ही आसान है, कोई भी झंझट नहीं है बनाने में। बनाना सबके घर में रहता है, Oats भी रहता है और दूध भी रहता है, तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए please like, subscribe and hit the bell icon for new recipe and comment करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। Thank you.